Penny share to buy now in 2021। Shilpa Shetty के बेटे की Company काफ़ी बड़ा मुनाफा देके जा सकती है। डेफिनेटली रडार में रखो, खोने के लिए कुछ भी नहीं है। चार सौ सत्तर रुपये से गिरकर साठ पैसे पचास पैसे के आसपास सपोर्ट ले रहा है। आपको याद होगा एक महीने पहले हम हमने एक वीडियो बनाया था स्टॉक के बारे में, राइट। Shilpa Shetty की जो Company है, मैंने बहुत क्लियर वर्डों में कहा था जिस प्राइस में हमें स्टॉक को बाय करना है वो प्राइस आज लगातार दो या तीन दिनों के अंदर उसी प्राइस में ये स्टॉक अब ट्रेड कर रहा है। तो उस बात के लिए सबसे पहले वीडियो को लाइक और शेयर सब्सक्राइब कर लो। अगर आपने वाला वीडियो देखा होगा जब स्टॉक एक रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा था, लेकिन अब स्टॉक सत्तर पैसे और पैंसठ पैसे के आसपास ट्रेड कर रहा है जैसे आपको बोला गया था, तो उसके लिए तो लाइक बनता है। अब साथ में देख लेते हैं कि भैया अगर आप बाय करते भी स्टॉक को तो हमारा स्टॉप लॉस क्या रहेगा, टारगेट क्या रहेगा, क्योंकि स्टॉक काफ़ी डेढ़ रुपये तीन रुपये के आसपास एक रजिस्टेंस एरिया है। तो मुझे लगता है पर्सनली कि अगर आप जिस प्राइस में अभी चल रहा है वहाँ से बाय करते हो तो ये स्टॉक ज़्यादा से ज़्यादा से ज़्यादा आपको हंड्रेड परसेंट एट्टी परसेंट की रिटर्न दिखा सकता है कुछ महीनों के अंदर, राइट। क्या पता आपको ये एक अच्छी रिटर्न भी दिखा दे, आ, क्या पता दस रुपये बीस रुपये का टारगेट भी दिखा दे, क्योंकि penny stock है और आपको पता है एक अच्छी खासे सेलिब्रिटी की Company है। तो भैया डेफिनेटली स्टॉक को रडार में रखो। अब आप बात करते हैं सीधा हमारे पुराने वीडियो की और साथ में चार्ट में लेके चलूँगा, तो जिसको प्राइस एक्शन समझना सीखना है तो भाई इस वीडियो को देख लेना और पुराना जो वीडियो उसको भी देख लेना। बहुत सारे लोग कहते हैं सर प्राइस एक्शन के ऊपर वीडियो बनाओ सिखाओ हमें, तो भाई देखो फ्री में आपको सिखा रहा हूँ। लास्ट एक महीने पहले बहुत क्लियर वर्डों में कहा था स्टॉक सत्तर पैसे आएगा, क्यों आएगा वो भी मैंने उस वीडियो में आपको बताया था। जिनको दोबारा समझना है कि प्राइस एक्शन होता क्या है, सपोर्ट रेजिस्टेंस क्या होता है, तो इस वीडियो को अंत तक देख लेना। तो अब लेके चलता हूँ हमारे best penny stock to buy now की तरफ। तो दोस्तों आप देख सकते हो एक महीने पहले ये वीडियो बनाया था, राइट। एक रुपये का उस समय स्टॉक चल रहा था। इसके अंदर हमने क्या बोला था आपको एक बार मैं दिखा देता हूँ ताकि आपको भी पता चल जाए कि जो आप चीज़ें हम आपको बोलते हैं वो ज़्यादातर तो सटीक बैठती बैठती है, साथ में आपको मुनाफा भी दे के जाती है अगर आप तरीके से उसमें प्लानिंग करते हो, राइट। हमारा काम आपको गाइड करना होता है, एजुकेशन प्रोवाइड करना होता है स्टॉक मार्केट के रिगार्डिंग, बाकी डिसीजन आपका होता है कि आपको बाय करना है सेल करना है, राइट। और मेक श्योर कुछ भी समझ आ रहा है तो लाइक कीजिए, कमेंट करके बताओ कि आपको वीडियोस कैसे लगते हैं, और साथ में ये भी बताओ कि, कि आ, आपको किन टॉपिक के ऊपर वीडियो चाहिए, तो डेफिनेटली इसके ऊपर वीडियो बनाऊंगा। तो दोस्तों क्लिप को सुनिए, ढंग से सुनिए, ठीक है।
ये डेफिनेटली साठ पैसे और सत्तर पैसे एक बार दोबारा आ सकता है टेस्ट करने के लिए। तो जब ये टेस्ट करने आएगा सत्तर पैसे के आसपास तो एक छोटी सी क्वांटिटी या एक बाउंस आपको देखने को मिल सकता है। और मुझे लगता है ये जो हाई आपको दिख रहा है।
तो दोस्तों आपने देख लिया, आ, आपको हमने बहुत क्लियर वर्डों में कहा था सत्तर पैसे आएगा। अब आपको लेके चलता हूँ चार्ट की तरफ कि आज के दिन में स्टॉक में क्या चल रहा है। बिफोर आपने देख लिया, अब आफ्टर भी देख लो, ठीक है। उसका रीज़न बतलाऊंगा कि सत्तर पैसे क्यों स्टॉक को आना था, ठीक है। वो प्योर प्राइस एक्शन के बेसिस में मैंने आपको बताया था कि ये सत्तर पैसे आएगा और सत्तर पैसे में एक बाउंस आप देखने को मिल सकता है, ये मेरा मानना है। मुझे लगता है कि मेरा प्राइस एक्शन सही है तो सत्तर पैसे में स्टॉक डेफिनेटली एक बाउंस करेगा और हमारा एक छोटा सा स्टॉप लॉस है, मात्र बीस तीस पैसे का स्टॉप लॉस रहेगा। टारगेट्स के थोड़े बड़े हो सकते हैं अगर ये अपना लास्ट रेजिस्टेंस ब्रेक कर देता है, ठीक है। तो यहाँ पर हमें गेम खेलना है, तरीके से खेलना है, ऐसा नहीं है कि हम आंखें बंद करके बड़ी कैपिटल इन्वेस्ट कर दें इस प्राइस में और हम आशा करते रहे कि भैया हमारा पैसा डबल ट्रिपल हो जाए। नहीं, आपको प्लानिंग करनी होती है और प्लानिंग से ही काम चलता है। मैं आपको लेके चलता हूँ उसके चार्ट की तरफ, तो चार्ट एक बार देख लीजिए। तो दोस्तों जैसे मैंने आपको बताया, best penny share to buy now in 2021, Shilpa Shetty की बेटी की Company जो करंटली साठ पैसे सत्तर पैसे के आसपास ट्रेड कर रही है, खोने के लिए कुछ भी नहीं है। जैसे आपको बताया गया प्राइस एक्शन वैसे ही काम कर रहा है। जब ये लास्ट वीडियो हमने आपको दिखाया था क्लिप, वो हमने आपको यहाँ का ही अपडेट दिया था, ठीक है। उसमें मैं एक रुपये के आसपास स्टॉक ट्रेड कर रहा था और करंटली दोस्तों देख सकते हो जिस प्राइस में मैंने आपको बोला था स्टॉक आएगा, ये प्राइस आ चुका है सत्तर पैसे, ठीक है। ये प्राइस क्यों दोस्तों आना था मैं आपको अब, अब एक्सप्लेन कर देता हूँ, ठीक है। दोस्तों देखिए, मैं आपको थोड़ा इसको जूम आउट करता हूँ। दोस्तों आप देख सकते हो, मैं थोड़ा इसको ऊपर लेके जाता हूँ। दोस्तों आप समझिए, थोड़ा प्राइस एक्शन समझिए। दोस्तों देखिए, ये एक सपोर्ट इसका एरिया था क्योंकि इसने फर्स्ट टाइम ऐसे बाउंस किया था, ऊपर गया और दूसरा, दूसरों बार, दूसरे, दूसरे सेकंड टाइम ही स्टॉक ने सेम सपोर्ट लेके ऊपर गया, ठीक है। अब तीसरी बार ये स्टॉक ने सपोर्ट लिया यहाँ पर, ठीक है, और ऊपर गया, अभी चौथी बार सपोर्ट ले रहा है। तो दोस्तों देखिए, ये लगातार तीन बार सपोर्ट ले रहा है, तो ये प्राइस एक्शन बना रहा है। आप बोल सकते हो कि मैं इसमें ड्राइंग बना देता हूँ, ठीक है, ऐसे करके, ऐसे करके, ऐसे करके। तो ये एक सपोर्ट एरिया है, तो एक ये मजबूत सपोर्ट एरिया है। क्यों? क्योंकि इसने एक बार नहीं, दो बार नहीं, तीन बार नहीं, चौ तीन बार सपोर्ट लिया है, ठीक है। दो बार में नहीं, तीन बार सपोर्ट लिया, अब चौथी बार सपोर्ट ले रहा है और यहाँ से डेफिनेटली एक बाउंस देखने को आपको मिल सकता है। और लगातार यहाँ पर क्वांटिटी ट्रेड हो रही है और लोग इसको सी एन सी में घर लेके जा रहे हैं, अच्छी खासी क्वांटिटी ट्रेड हो रही है स्टॉक में। यहाँ से एक बाउंस बैक कर सकता है। और मैं ये नहीं कह रहा हूँ जो बाउंस आएगा ये फंडामेंटली आएगा, मैं बाउंस बैक करने की बात कर रहा हूँ टेक्निकल। अगर टेक्निकल चार्ट में मुझे सिंपल दिख रहा है कि यहाँ से एक बाउंस कर सकता है और क्या पता अगर स्टॉक की हाल फिलहाल में कुछ न्यूज़ आ गई, ठीक है, कुछ न्यूज़ आ गई मार्केट में, ठीक है, तो डेफिनेटली ये स्टॉक आराम से आपको ये दो रुपये प्राइस भी ब्रीच करके पाँच रुपये का टारगेट दिखा सकता है। लेकिन, लेकिन हमें थोड़ा गेम खेलना है तरीके से, हमें नेक्स्ट रेजिस्टेंस में प्रॉफिट बुकिंग डेफिनेटली करनी है। तो हमारा जो उसका नेक्स्ट रेजिस्टेंस निकल के आता है, अगर हम यहाँ कहीं इसको बाई करते हैं सत्तर पैसे और पैंसठ पैसे के आसपास, ठीक है, तो हमारा जो नेक्स्ट सपोर्ट है या सॉरी सपोर्ट नहीं, नेक्स्ट रेजिस्टेंस एरिया है वो एक रुपये के आसपास है। तो एक रुपये के आसपास डेफिनेटली एक बार प्रॉफिट बुकिंग देखने को आपको मिल सकती है। और मैं आपसे बोलूँगा कि भैया एक रुपये के आसपास डेफिनेटली एक बार प्रॉफिट बुकिंग करनी बनती है। बाकी हमारे जो टी टू टारगेट होगा वो एक रुपये चौंतीस पैसे के आसपास होगा। और जैसे स्टॉक एक रुपये चौंतीस पैसे के ऊपर क्लोज करेगा, सस्टेन करेगा, डेफिनेटली स्टॉक आपको पाँच रुपये के टारगेट भी दिखा सकता है। उसका रीज़न दोस्तों ये है क्योंकि दोस्तों ये स्टॉक फर्स्ट टाइम इस लेवल से सपोर्ट लेके ऊपर नहीं जा रहा है, क्योंकि अगर पास में इसका आप चार्ट देखते हो, मैं आपको पास का चार्ट भी दिखाऊंगा, उसमें स्टॉक ने आपका एक रुपये के आसपास सपोर्ट लेके ऑलमोस्ट तीस से चौंतीस रुपये का हाई लगाया था, ठीक है, जो आपको चार सौ सत्तर रुपये मैं कह रहा हूँ वही है, ठीक है। अगर zerodha में आप देखते हो स्टॉक चार सौ सत्तर रुपये का हाई लगाया था दो हज़ार आठ और दो हज़ार नौ में। बाकी अगर गूगल में देखता हूँ तो सैंतीस और चालीस रुपये का हाई हमें नज़र आता है। तो मैं आपको दिखा देता हूँ एक बार। तो दोस्तों देख सकते हो मैंने गूगल में चार्ट खोला हुआ है, गूगल में चार्ट इसका मिल क्यों नहीं रहा है, एक सेकंड, हाँ जी गूगल में चार्ट मैंने खोला हुआ है। कंपनी आपकी bse में लिस्टेड कंपनी है, ठीक है। तो आप देख सकते हो दोस्तों इसमें ट्रेडिंग हो रही है, मतलब आपको ईजी से ईजिली इसमें बाय सेल हो सकता है आपका, ठीक है। तो इसमें ऐसा कुछ नहीं है कि लोअर सर्किट और अपर सर्किट लग रहा है, इसमें ट्रेडिंग हो रही है। मैं आपको चार्ट दिखाता हूँ, ठीक है, मैक्स चार्ट जिसकी मैं बात कर रहा हूँ, तो आप देख सकते हो इधर इसने एक रुपये के आसपास ट्रेड करता था दो हज़ार चौदह के आसपास, ठीक है, और एक रुपये से स्टॉक ने चालीस रुपये का हाई लगाया। तो दोस्तों देख सकते हो, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि ये चालीस रुपये का हाई मारेगा दोबारा से, नहीं, चालीस रुपये छोड़ो, अगर ये स्टॉक पाँच रुपये दस रुपये चले जाता है तो हमारा प्राइस एक्शन हो गया, हमारे टारगेट हो गए, ठीक है। तो भाई सिंपल है भाई, स्टॉक को आप बाय करके चल सकते हो, जैसे बोला गया था स्टॉक ने सपोर्ट ले लिया है। अगर बात करता हूँ स्टॉप लॉस की, दोस्तों देखिए स्टॉप लॉस मैं आपको दे रहा हूँ, एक स्टॉप लॉस दे रहा हूँ, उसको आप यूज़ कीजिए। स्टॉप लॉस स्टॉक का निकल के आता है आपका फोर्टी फाइव पैसे और फिफ्टी पैसे के आसपास, ठीक है, फोर्टी फाइव पैसे और फिफ्टी पैसे के आसपास का हमारा स्टॉप लॉस रहेगा स्टॉक में। और टारगेट मैंने आपको बतला दिए, एक रुपये का रेजिस्टेंस एरिया, जैसे इसके ऊपर क्लोज करेगा डेढ़ रुपये का टारगेट, फिर उसके बाद चार से पाँच रुपये का टारगेट भी आपको दिखा सकता है विवान इंडस्ट्री लिमिटेड, ठीक है। तो दोस्तों ये विवान ये shilpa Shetty के बेटे का नाम है, उनके नाम से इन्होंने कंपनी खोली है, तो कंफ्यूज मत होना। bse में लिस्टेड कंपनी, डेफिनेटली स्टॉक को बाय करके चल सकती हो, खोने के लिए कुछ नहीं है। Best penny stock to buy now in twenty twenty one हो सकता है, जैसे आपको बोला था प्राइस एक्शन वैसे ही काम कर रहा है, ठीक है। एक रुपये के लेवल से लगातार बोला था कि स्टॉक को रडार में रखो, जैसे सत्तर पैसे आएगा एक बाउंस मिलेगा और वहाँ से एक बाउंस देखने को भी मिल रहा है। तो भाई डेफिनेटली स्टॉक को रडार में रखो। अगर कुछ पूछना है तो नीचे कमेंट करके पूछ सकते हो, डेफिनेटली रिप्लाई मिल जाएगा। और बाकी इस स्टॉक में इतना ही, मिलता हूँ आपको अपने अगले वीडियो में। Till then bye bye, thank you so much, safe trading, happy trading and जय हिंद।